कि सेलेस आई टी आई क्लासेस में आप सभी दोस्तों का स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आई टी आई क्या जो सर्टिफिकेट है और मार्क शीट कैसे डाउनलोड करें तो आप अपने फोन में क्या करें कि क्रोम ब्राउजर है क्रोम ब्राउजर को ओप बाद आप उसमें SCBT टाइप करें क्या करें SCBT टाइप करें टाइप करने के बाद उसको सर्च करें सर्च करने पर आपके सामने पेज ओपन होता है तो इसमें आप अपने फोन को डेश्टाप मोड में कर ले करने से क्या होगा कि जो चीजें होगी सब जो भी पेज कुलेगा वह पूरी तरह से और अच्छी दिखेगा इसको स्क्रॉल करते हुए आप नीचे के तरफ जाएं दोस्तों बतादे कि आप सोच रहे हैं जैसे कि 10th और 12th का मार्कशीट जो आपके पास मिलता है तो उसमें सर्टिफिकेट भी इंकुलूडेड होता है बट आई टी आई में क्या है कि आई टी आई में आपका मार्कशीट अलग होता है हता है तो माप सीट जो होता है उसौरा अगर एन्क्लूड़ होता है तो यह mark sheet में अंतर है और certificate number जब आप certificate download करें तो राइट साइच में corner पर टौक पर जो आपका certificate number मिल जाएगा तो आईए इसमें देखते है कि IT I i- our certificate boyographic कैसे download प्रमाण पत्र की वापसी जो दिया है उस बॉक्स पर क्लिक करें मुल अंक पत्र प्रमाण पत्र इस बात को द्यान रखें कि इसी पर क्लिक करना उसके बाद से इसमें देखिए कि यहां लिखा हुआ कि स्क्रोल करते हुए उपर करें उसके बाद से लिखा है कि क्लिक करने के बाद दोस्तों यह आपका पेज ओपन होता है राज ब्यवशाहिक प्रसीचर परिशद उत्तर प्रदेश यहां से आप अपना ITI का सर्टिफिकट और मार्क्षिट डाउनलोड कर सकते हैं सबसे पहले जो अगर इस्टूडेंट आप अपना प्रोफाइल बना चुके हैं लोग इन कर चुके हैं रजिस्टेशन कर चुके हैं उनके लिए तो इजी है वो क्या करेंगे कि यहां प्या इनको क्या करना है कि न्यू रिजिस्टेशन पर क्लिक करना है न्यू रिजिस्टेशन पर क्लिक करना है न्यू रिजिस्टेशन पर क्लिक करने के बाद आपको यहां कुछ इंपोर्टेंट नोटिस दिया रहाता है कि उसमें क्या करना आपको सेशन नमबर रोल नमबर डेटा बर्थ पर भरके उसको रजिस्टर बटन पे क्लिक कर देना उसके बाद से भी किलिक कर ले उसके बाद से अपना रोल नंबर डाले रोल नंबर के बाद से डेटाबर डालेंगे, वैलिड करेंगे तो आपका next करने के बाद otp जनरेट होगा, otp डालने के बाद आप क्या करेंगे, अपना password अपने हिसाब से बना लेंगे, बनाने के बाद फिर आप क्या करेंगे, back जैसे ही आप आते हैं, जब आप back आते हैं, तो इसमें role number आप जो भरने के बाद जैसे ही आप इस पर लोगिन बटन पर क्लिक करने के बाद नया पेज लोगिन बटन क्लिक करेंगे तो आपको एक ऐसा पेज ओपन होगा जहां पर लिखा होता है मूल मार्क्षीट परमाण पत्र की वापसी के लिए अनुरूद करें या अपलाई पर दा मेडिकल लिव तो आप इधर नीचे आएंगे स्क्रोल करके यहां पर देखिए लिखा हुआ विव एंड डाउनलोड इमाक्षीट तो अगर आपको माक्षीट डाउनलोड करना तो इस पर क्लिक करके अपना सेमेस्टर सिस्टम है तो सेमेस्टर वाज दिया रहता है य यहां से इस सेटिफिके जो जिसके लिए आप डाउनलोड कर रहेते यह आप इस पर कलिक करेंगे क्लिक करने के बाद क्या हूता है, आपड़िपकेर अपना और नियूंक आता है और वहां से फ inan Πर दिफिकेट अब झरुन लागए और उस पर सब्रेव देखिएणय मा उश करने की प्रकिरिया और यह भी बता दें दोस्तों कि यह जो भी ऑन-लाइन जो आप डाकुमेंट निकालती है यह वेरिफाई करवा के निकालिए और यह हर जगा ऐसा मत सूची कि वैलिट नहीं होगा कहीं भी किसी भी संस्ता में ले जाएंगे यह आप दिखाएंगे यह वैल लोग इन नहीं हो रहा है जैसे लोग इन होता आप कमेंट में बताएगा उनके लिए भी वीडियो बनाया जाएगा कि कैसे वो लोग अपना शर्टिफिकेट नमबर और है और मार्क्षीट ट्राप करे थैंक यू और चैनल को ज्यादा से ज्यादा से शेयर करे ओने